11 अगस्त 9 बजे के आसपास से इंडियन फैंस Vinesh Phogat के केस का अपडेट जानने के लिए बैठे हुए थे लगातार, क्योंकि ये जो केस पे फैसला आना था लगातार डिले हो रहा है और एक बार फिर से ये डिले हो गया है। सूरज,
हाँ, एक बार फिर से डिले हो गया है। नई तारीख मिली है 16 अगस्त का, टाइम सेम रहेगा Paris time के हिसाब से शाम के छः बजे, यानी भारत में रात के जब साढ़े नौ बज रहे होंगे तब ये फैसला आने की उम्मीद है। उम्मीद इसलिए क्योंकि ये इतनी बार टल चुका है कि अब तो जब तक आ ना जाए बस उम्मीद ही हो सकती है।
ये लगातार तीसरी बार टला है, तो ये समझ नहीं आ रहा कि ऐसा क्यों हो रहा है, क्योंकि CAS जो है वो 24 घंटे के अंदर अपना फैसला सुना देता है। जब केस फाइल हुआ था उसके बाद उम्मीद थी कि अगले दिन आ जाएगा, ऐसा नहीं हुआ। इन्होंने कहा कि भाई अब Paris Olympics ख़त्म होने से पहले हम लोग फैसला सुना देंगे 11 तारीख को, लेकिन वो भी नहीं हुआ। 11 से 13 हुआ और 13 से लेके सीधा 16 अगस्त।
हाँ, 16 अगस्त हुआ है। दरअसल ये आ, मामला बड़ा कॉम्प्लेक्स सा हो चुका है क्योंकि आपने आ, विनेश को डिस्क्वालीफाई करा, सारे रिजल्ट उनके नल एंड वाइड कर दिए। उसके बाद क्या होता है कि जो पहले राउंड में विनेश से हारी थी सुसाकी, उसको आपने रेपचेज के थ्रू ब्रॉन्ज मेडल तक पहुंचा दिया। तो अगर विनेश ने सारे मैच जो जीते वो अगर नल एंड वाइड हो गए तो सुसाकी को कैसे आगे भेजा गया? आपका रेपचेज का नियम यही कहता है कि फाइनलिस्ट से जो हारा था वो रेपचेज के थ्रू जाएगा। जब फाइनलिस्ट का सारा रिजल्ट नल एंड वाइड हो गया, वो एक भी मैच जीती ही नहीं, तो सुसाकी क्यों गई? जो क्यूबा की लड़की सेमीफाइनल में हारी थी विनेश से, उसने बाद में फाइनल खेला, उससे जो लड़की हारी थी उसको रेपचेज में आना चाहिए था ना फिर तो सुसाकी का तो चांस नहीं बनता। यही एक लूप होल है जिसपे हम लोग बहुत सारे होप्स डाल रहे हैं अपनी, और CAS जो है वो इसको कैसे काउंटर करें, UWW कैसे काउंटर करें, इस पे चल रहा है। इसी चक्कर में ये देर हो रही है, मुझे लग रहा है ऐसा।
और क्योंकि जो लॉयर हैं एक वो लड़ भी रहे हैं, उन्होंने भी कहा था कि मैं पहले भी CAS के केसेस देख चुका हूँ। CAS के जो केसेस होते हैं उसमें जीत पाना बड़ा मुश्किल होता है, बहुत कम चांसेस होते हैं। लेकिन फिर वही बात है कि जैसे CAS के मोस्टली केसेस अभी तक, क्योंकि जो हमको पता है कि उनके जो आ, फैसला सुनाया गया है वो 24 घंटे के अंदर सुना दिया है, लेकिन इतना डिले नहीं देखा गया।
हाँ, क्योंकि ये सिचुएशन पहले कभी आई नहीं थी ना, ये एक बड़ी कॉम्प्लेक्स सिचुएशन हो गई। अब अगर आ, विनेश को नहीं देते हैं ये सिल्वर, तो इनको ये बताना होगा कि सुसाकी किस आधार पे ब्रॉन्ज लेके आई, और अगर विनेश को सिल्वर देते हैं तो UWW fight करेगा करेगा हंड्रेड परसेंट करेगा। तो अभी तर्क वितर्क जो भी होने थे हो चुके हैं। अब जो मध्यस्थ हैं इस मामले की, उनको देखना है, ऑस्ट्रेलियन जो है एनाबेल, उनको देखना है कि इसको कैसे किस तरीके से क्या फैसला लाया जाए कि सारे पक्ष इससे संतुष्ट हों और ये मामला आ, उस दिशा में ना जाए जिधर वो जाने से रोकना चाह रहे हैं।
ऑस्ट्रेलिया की डॉक्टर एनाबेल उस दिशा में ना जाए जिधर वो जाने से आ, नहीं जाना चाहते हैं। मतलब सिल्वर मेडल जो UWW नहीं देना चाहता है, क्योंकि उनका जो रूल है वो शुरू से यही कह रहे हैं कि हमारा रूल है, आप जिसका जो आपका नेचुरल वेट कैटेगरी आप उसमें फाइट कीजिए ताकि ऐसी प्रॉब्लम आए ही नहीं। लेकिन अभी तक ऐसा नहीं हुआ था ना, हमने ऐसा नहीं सुना था कि कोई मेडल के करीब आके ऐसे चूक कर जा रहा हो। आ, ये लगातार बात हुई थी।
हाँ, फाइनल्स तक आज तक आ, फाइनल्स में पहुंचने के बाद वजन के चलते कोई एथलीट डिस्क्वालीफाई नहीं हुआ है, जहां तक मुझे याद आता है।
ये बहुत बार होता था कि शुरुआती राउंड्स में हो गया कोई तो हो गया, या फिर क्वालिफायर्स में कोई हो गया तो हो गया, लेकिन फाइनल में जब आप पहुंचते हैं तो आपका ये तो मान लिया जाता है ना कि सिल्वर तो आएगा आएगा। आप देखोगे कि आ, इतने सालों से जो भी स्पोर्ट्स की रिपोर्टिंग है, हर कोई यही कहता है फाइनल पहुंचे एक मेडल अश्योर हो गया। तो वो जो अश्योर मेडल था हमारा सिल्वर मेडल, वही हम वापस मांग रहे हैं और कुछ नहीं मांग रहे।
तो दो आधार हैं जो मुझे लगता है कि जिस बेसिस पे ये फाइट लड़ी जा रही है। पहली चीज़ कि पहले दिन जब विनेश लड़ रही थी तब उनका वेट 49.9 केजीज के आसपास था, जो कि बिल्कुल सही था। उस आधार पे उनका जो सिल्वर मेडल बनता है वो उनको मिलना चाहिए। और दूसरी चीज़ जो सूरज ने कही कि सुसाकी जो हैं जापान के रेसलर नंबर वन, जिनको हराया था विनेश ने, उनको ब्रॉन्ज नहीं मिलना चाहिए था अगर विनेश उस फाइनल में पहुंचे ही नहीं तो क्यूबा के रेसलर को मिलना चाहिए था। अब इस केस पे आगे क्या अपडेट होगा ये आपको Lallantop पे मिलता रहेगा। अभी के लिए बस इतना ही।